हेलो और नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ सिंह और आप देख रहे हैं current affairs powered by Adda247। दोस्तों, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट एक केस को स्टडी कर रही है और इस केस में जो इशू है वो ये है कि जो एजुकेशन, जो रिलीजियस एजुकेशन madrasa में पढ़ाई जा रही है, एजुकेशन इम्पार्ट की जा रही है स्टूडेंट्स को जो madrasa में है, क्या वो एजुकेशन भारत के secularism को या भारत का जो सेकुलर प्रिंसिपल है क्या उसको वॉयलेट किया जा रहा है? और अगर रिलीजियस एजुकेशन जो इम्पार्ट किया जाता है रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स में, उसको किस तरीके से बैलेंस किया जाए सो that जो स्टूडेंट्स इन रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स में पढ़ रहे हैं उनको अपनी रिलीजियस आइडेंटिटी के बारे में भी पता चले, अपने कल्चर के बारे में भी पता चले, लेकिन साथ साथ जो मॉडर्न टाइम के लिए एम्प्लॉयमेंट में जो स्किल्स और जो एक्सपर्टीज है वो भी आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यदि सिर्फ रिलीजियस एजुकेशन पर ही फोकस किया जाएगा तो ये जो स्किल वाला एंगल है जो कि एम्प्लॉयमेंट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो कहीं ना कहीं मिस आउट हो जाएगा। तो इस वजह से सुप्रीम कोर्ट इस वक्त इसी बैलेंस को कैसे अटेन किया जाए, ये जो मुद्दा है ये सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा हुआ है। एंड ये भी देखेंगे कि रिसेंटली ही चाइल्ड राइट पैनल्स ने रिपोर्ट भेजी सभी स्टेट गवर्नमेंट को और उन्होंने बोला है कि madrasa में जो फंडिंग दी जा रही है राज्य सरकार के द्वारा उसे रोकना चाहिए। क्यों? क्योंकि आ, madrasa में जो एजुकेशन दी जा रही है वो बिल्कुल भी मॉडर्न टाइम एजुकेशन से मैच नहीं करती है। तो वो रिपोर्ट, वो लेटर में क्या चीज़ें थी ये भी हम बात जो है समझने की कोशिश करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस एक सेशन में हम समझेंगे। और जितने भी लोग इस चैनल को देख रहे हैं, वीडियो को देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स बहुत ही आसान भाषा में इस चैनल पे आपको मिला करेगी। तो यूपी जो madrasa एक्ट है ये आपका पहुंचा है सुप्रीम कोर्ट में और इस पे उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने ये बोला है कि पूरी तरीके से madrasa education को बंद कर देना या खत्म कर देना ये सही नहीं होगा, ठीक है, ये सही नहीं होगा, एक प्रॉपर बैलेंस की जरूरत है। तो ये स्टेटमेंट कहा है यूपी की गवर्नमेंट ने, यूपी की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के सामने, और सुप्रीम कोर्ट को यही बैलेंस बताना है कि किस तरीके से जो मदरसाज हैं या जो स्टेट गवर्नमेंट है वो इंश्योर कर सकती हैं कि रिलीजियस एजुकेशन और secularism में एक प्रॉपर बैलेंस बना रहे। क्लियर हो गया? अब देखिए इशू क्या है। इशू ये है कि जो यूपी का madrasa एक्ट है, ये जो यूपी का madrasa एक्ट है, इसका ऑब्जेक्टिव यह है, इसका ऑब्जेक्टिव यह है कि जो रिलीजियस एजुकेशन दी जा रही है उसको इंटीग्रेट किया जाए जो मॉडर्न एजुकेशन है, क्योंकि आ, इस एक्ट के तहत ये ये बताया गया है कि जो madrasa में एजुकेशन हो रही है वो रिलीजन पर ज्यादा फोकस की जा रही है, ठीक है, रिलीजियस एजुकेशन ज्यादा दी जा रही है और जो मॉडर्न एजुकेशन है वो नहीं बताई जा रही। तो इससे क्या हो रहा है, इससे जो क्वालिटी एजुकेशन है, जो राइट टू एजुकेशन जो कि छह साल से लेकर चौदह साल तक के सभी बच्चों का जो मौलिक अधिकार है, दैट इज फंडामेंटल राइट है, वो डिप्राइव्ड हो रहा है। क्योंकि अगर देखिए कल्चर रिलीजन के बारे में जानना, समझना, उसे रिस्पेक्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन एज अ होल जैसे समय बढ़ रहा है, ठीक है, इंप्लॉयमेंट के लिए, स्किल्स के लिए, ठीक है, अपने खुद के अपलिफ्टमेंट के लिए आपको मॉडर्न एजुकेशन टेक्नोलॉजीज के बारे में भी जानना उतना ज्यादा ही जरूरी है। तो आ, ये बैलेंस प्रोवाइड करा सके, ठीक है, ये बैलेंस प्रोवाइड किया जा सके between religious education and modern education, और ये दोनों एक साथ इंटीग्रेट हो सके, ठीक है, एक साथ इंटीग्रेट हो सके। इस ऑब्जेक्टिव से आपका जो यूपी का madrasa एक्ट है ये आपका पास हुआ है। लेकिन ये जब एक्ट पास हुआ तो इसे चैलेंज किया गया इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, और फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट के पास अब ये Supreme Court में पहुंचा है। और Supreme Court का काम यह है कि किस तरीके से इसे इंटीग्रेट किया जाए, आ, क्योंकि ये बहुत ही थिन लाइन है, तो ये कैसे बैलेंसिंग हो सकता है, और ये जो है Supreme Court अब स्टडी कर रही है। Plea filed in Supreme Court against Allahabad High Court order declaring Madrasa Act as unconstitutional. Madrasa Act पूरी तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा था, और यही फैसला जो है ये चैलेंज हुआ है, पीआईएल दर्ज हुआ है Supreme Court में, और Supreme Court इसी इसी एक्ट को और इसी जजमेंट को समझ रही है और किस तरीके से बैलेंस होना चाहिए ये Supreme Court स्टडी कर रहा है। अब देखिए कुछ टाइम पहले ही, अभी रिसेंटली ही आपका National Commission for Protection of Child Rights, ठीक है, एनसी एनसीपीसीआर, अब इन्होंने क्या किया, ये जो चाइल्ड राइट बॉडी है इसने सभी राज्य सरकारों को एक लेटर भेजा। लेटर में बोला कि madrasa में जो पढ़ाई की जा रही है वो एक तरीके से जो भारत में राइट टू एजुकेशन है उसे वॉयलेट कर रहा है। Right to education that is fundamental right, उसे वॉयलेट कर रहा है। क्यों? क्योंकि madrasa में ज्यादातर फोकस रिलीजियस एजुकेशन पे दिया जा रहा है, इस्लामिक एजुकेशन पे दिया जा रहा है। आ, जो करिकुलम है, अब क्या होता है, कभी किसी भी आप कॉलेज में जाएंगे, किसी भी स्कूल में जाएंगे तो आपको एक करिकुलम मिलता है, करिकुलम मिलता है कि आप हिस्ट्री में ये सब्जेक्ट पढ़ेंगे, आप ज्योग्राफी में ये पढ़ेंगे, आप पॉलिटी में ये पढ़ेंगे, ठीक है, आप मैथ्स में ये पढ़ेंगे। तो करिकुलम जो बताया गया है madrasa में वो बिल्कुल भी जो मॉडर्न एजुकेशन है या जो India की जो एजुकेशन की पॉलिसी है उससे बिल्कुल भी मेल नहीं खाता है, ठीक है, मेल नहीं खाता। प्लस ये भी इस लेटर में, इस रिपोर्ट में बोला गया कि जितने भी टीचर्स madrasa में हैं वो बिल्कुल भी वेल क्वालिफाइड नहीं है, उस उस तरीके की ट्रेनिंग उनको नहीं मिली है, और ज़्यादातर वो जो टीचर्स हैं वो रिलीजियस बुक्स की नॉलेज को ही समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, और वही जो है वही नॉलेज इन सभी बच्चों को जो है, जो भी madrasa में इनरोल्ड हैं उनको पढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ ये भी बोला गया है इस रिपोर्ट में, इस लेटर में कि जितने भी नॉन मुस्लिम स्टूडेंट्स हैं जो madrasa में पढ़ रहे हैं उन्हें तुरंत इमीडिएट बेसिस पर madrasa से पुल आउट कर देना चाहिए और उन्हें प्रॉपर नॉर्मल स्कूल में पढ़ाना चाहिए, एडमिशन कराना चाहिए, एनरोल कराना चाहिए, सो that उनकी जो फंडामेंटल राइट है, जो मौलिक अधिकार है, that is right to education, वो बिल्कुल भी वॉयलेट ना हो। क्योंकि हो क्या रहा है, अकॉर्डिंग टू National Commission for Protection of Child Rights. Letter के साथ साथ इन्होंने एक रिपोर्ट भी भेजी, गार्जियंस ऑफ फेथ और ऑपरेसर्स ऑफ राइट्स, ठीक है। इस रिपोर्ट में यह बताया गया कि हो ये रहा है कि ज्यादातर फोकस रिलीजियस एजुकेशन पे दी जा रही है, ठीक है, इस्लामिक एजुकेशन पे दी जा रही है। करिकुलम बिल्कुल भी जो मॉडर्न करिकुलम है उससे बिल्कुल भी मेल नहीं खाता है। जो टीचर्स हैं वो बहुत ज़्यादा ट्रेंड नहीं है, बहुत ज़्यादा स्किल्ड नहीं है और वो रिलीजियस किताबों की नॉलेज को ही समझा रहे हैं, बता रहे हैं और उसी को इम्पार्ट कर रहे हैं। तो ऐसे में ये हो रहा है कि एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन बढ़ रहा है। एक तरह से क्या हो रहा है, एक तरीके से डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। अब आप सोचेंगे सर डिस्क्रिमिनेशन कैसे हो रहा है, अब हो ये क्या हो ये रहा है, अब ये समझिए, ठीक है। कोई स्टूडेंट्स हैं जो कि आपका madrasa में एनरोल्ड हैं या किसी भी रिलीजियस एजुकेशन में एनरोल्ड हैं, ठीक है, किसी भी रिलीजियस किसी भी रिलीजियस एजुकेशन में या इंस्टीट्यूट में एनरोल्ड हैं। अब उनको सिर्फ अगर रिलीजियस एजुकेशन पढ़ाया जाएगा, ठीक है, सिर्फ वो अपनी रिलीजन के बारे में ही पढ़ रहे हैं, तो उन्हें मॉडर्न टेक्नोलॉजी के बारे में चीजें नहीं पता होंगी, ठीक है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी के बारे में चीजें नहीं पता होंगी। वहीं अगर कोई नॉर्मल स्टूडेंट है जो नॉर्मल स्कूल में पढ़ रहा है, ठीक है, जो नॉर्मल स्कूल में पढ़ रहा है, तो उसके पास क्या है भैया, वो तो प्रॉपर मॉडर्न टेक्नोलॉजी को पढ़ रहा है, उसे जो जो चीजें हो रही हैं कि जिस भी सेक्टर से रिलेटेड, जैसे सपोज करो आईटी सेक्टर में अभी data is the new oil ये बोला जा रहा है, तो बहुत ज्यादा एक you know data analyst, data scientist, artificial intelligence, machine learning, ये सारी चीजों पर फोकस की जा रही है। तो एक बच्चा जो रिलीजियस इंस्टीट्यूट में एनरोल्ड है उसे इन मॉडर्न टेक्नोलॉजीज के बारे में पता ही नहीं है। तो जब वो अपनी स्कूलिंग कंप्लीट करके जब वो बच्चा मार्केट में उतरेगा तो उसको ये सारी चीजें पता ही नहीं। तो इससे क्या होगा, मार्केट में एक डिस्क्रिमिनेशन फैलेगा, ठीक है, एक डिस्क्रिमिनेशन बढ़ेगा। कुछ लोग उस रोल, ठीक है, जो भी जॉब्स हैं उसके लिए वो फिट हैं क्योंकि उनको उस टेक्नोलॉजी के बारे में पता है, उस वो टेक्नोलॉजी की एक्सपर्टीज है। बट बहुत से ऐसे स्टूडेंट जो इन रिलीजियस इंस्टीट्यूट में एनरोल्ड हैं उन्हें अपने रिलीजन के बारे में तो पता है, अपनी कल्चरल हिस्ट्री के बारे में पता है, अपनी आइडेंटिटी के बारे में पता है, बट उनके पास वो एक्सपर्टीज और वो स्किल्स नहीं है, ठीक है, वो एक्सपर्टीज और वो स्किल्स नहीं है जिससे वो मॉडर्न डेज में एम्प्लॉयमेंट को पा सकें और खुद को भी अपलिफ्ट कर सकें और साथ ही साथ देश को भी अपलिफ्ट कर सकें। तो इस वजह से डिस्क्रिमिनेशन बढ़ रहा है, ये रिपोर्ट का कहना है, गार्जियंस ऑफ फेथ और ऑपरेसर्स ऑफ राइट्स। ये आप रिपोर्ट लिख भी सकते हैं अगर आपको सवाल इस तरह का आ रहा है, इस रिपोर्ट को मेंशन कर दीजिएगा क्योंकि ये गवर्नमेंट बैक्ड बॉडी ने लिखा है, ठीक है, National Commission for Protection of Child Rights, तो इस वजह से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और ये भी बोला है, जैसे मैंने आपको बताया कि टीचर्स वेल ट्रेंड नहीं है और ज्यादा से ज्यादा फोकस जो है वो एक पर्टिकुलर रिलीजियस रिलीजियस एजुकेशन पे ही दी जा रही है। तो इससे सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है ये डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। और जो बच्चे, क्योंकि देखो भैया मौलिक जो, जो मौलिक अधिकार है वो सभी छह से चौदह साल के बच्चों के लिए है। तो ऐसे में क्या हो रहा है कि ये जो बच्चे हैं, जो बच्चे इन रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स में एनरोल्ड हैं वो सिर्फ रिलीजन एजुकेशन को ही पढ़ रहे हैं, तो उनका जो फंडामेंटल राइट है, जो मौलिक अधिकार है, वो वॉयलेट भी हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो क्वालिटी एजुकेशन को, ठीक है, क्वालिटी एजुकेशन को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। एक बच्चा है जिसे अपने रिलीजन के बारे में भी पता है, जिसे अपनी कल्चरल हिस्ट्री के बारे में भी पता है, जिसे आ, अपनी आइडेंटिटी के बारे में पता है, प्लस उसे मॉडर्न डेज के बारे में भी पता है कि कौन कौन से स्किल्स, कौन कौन सी एक्सपर्टीज रिक्वायर्ड है। तो एनी डे वो जो लड़का है वो या जो वो जो स्टूडेंट है वो किसी के लिए भी ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, be it institute, be it any company, rather than जो सिर्फ अपनी रिलीजन हिस्ट्री के बारे में जा रहा है। तो इसी वजह से ये बताया गया है इस रिपोर्ट में कि डिस्क्रिमिनेशन फैल सकता है, क्वालिटी एजुकेशन बहुत से बच्चों को नहीं मिल रही, इसी वजह से ये समय है, इसी वजह से इस कमीशन ने बोला है कि राज्य सरकार को फंड्स जो हैं वो मदरसा को नहीं देने चाहिए, बंद करने चाहिए और, और पूरी तरीके से रिवैम्प करना चाहिए, ठीक है, पूरी तरीके से रिवैम्प करना चाहिए। अब देखिए Supreme Court ने पहले रूलिंग जो दी है madrasa education को लेके, वो क्या बोला है, वो ये बोला है कि मदरसा जो है, जो मदरसाज है वो रिलीजियस एजुकेशन इंपार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, लेकिन जो सरकार का पैसा है, ठीक है, जो सरकार का पैसा है उसको इस्तेमाल रिलीजियस एजुकेशन में नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे भारत का जो secularism का प्रिंसिपल है वो वायलेट हो रहा है। क्यों? क्योंकि सरकार जो है, भारत एक सेकुलर कंट्री है, यहां पर स्टेट, स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है, और अगर स्टेट किसी पर्टिकुलर रिलीजियस इंस्टीट्यूट को फंड्स दे रहा है तो वो रिलीजियस इंस्टीट्यूट रिलीजियस एजुकेशन में उस फंड को इस्तेमाल नहीं कर सकता है, ठीक है, उस फंड को इस्तेमाल नहीं कर सकता है। और यही वो बैलेंस है, यही वो बैलेंस है जो माइनॉरिटी राइट्स और secularism में बनाना है, ठीक है, यही वो बैलेंस है। It balances minority rights to establish religious institutions with the state's obligation to uphold secularism in publicly funded education. यानी कि कोई भी रिलीजियस एजुकेशन है उसको अगर पब्लिक, उसको अगर स्टेट पैसा दे रही, फंड दे रही है, तो कंडीशन यही है कि उस फंड का इस्तेमाल आप उसी तरीके से करेंगे जब तक आप secularism के प्रिंसिपल को फॉलो नहीं कर रहे हैं। ये Supreme Court ने बोला हुआ है। और यूपी का madrasa एक्ट क्या है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि रिलीजियस एजुकेशन और जो मॉडर्न एजुकेशन है उसे इंटीग्रेट करना है। अब कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो कि आप जान लीजिए। देखिए ये जो रिलीजियस एजुकेशन की मैंने बात करी कि जो माइनॉरिटीज हैं वो अपने अपने रिलीजियस इंस्टीट्यूट को इस्टेब्लिश कर सकते हैं और एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं। ये कौन सा आर्टिकल सुरक्षित करता है फंडामेंटल राइट के? आर्टिकल 30, ठीक है, article 30 gives minorities the right to establish and manage, ठीक है, एस्टैब्लिश भी और खुद मैनेज भी educational institutes to preserve their cultural and religious identity. तो आ, पूरी तरीके से, क्योंकि ये आर्टिकल इसलिए दिया गया था क्योंकि 1947 में जब देश आजाद हुआ तो बंटवारा, अनफॉर्चुनेट बंटवारा हमें देखना पड़ा, तो इस वजह से जो माइनॉरिटीज थे उनको कहीं ना कहीं डर था कि जो मेजॉरिटी जनता है कहीं वो अपना कल्चर हम पे ना इंपोज करने लग जाए। तो इस वजह से आर्टिकल 30 जो है वो एक मौलिक अधिकार है जो माइनॉरिटीज को, भारत में सब, भारत की सभी माइनॉरिटीज को ये हक देता है कि वो अपने कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए, अपनी आइडेंटिटी को कंजर्व करने के लिए रिलीजियस इंस्टीट्यूट एस्टैब्लिश कर सकती हैं और उसे मैनेज भी कर सकते हैं, ठीक है, उसे एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भारत का जो secularism का प्रिंसिपल है वो कहीं ना कहीं वो वॉयलेट हो, ठीक है। तो इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट बैलेंस है जो स्टेट को भी ध्यान रखना है और जो रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स हैं जहां रिलीजियस एजुकेशन इंपार्ट की जा रही है उनको भी बैलेंस करना है। फिर आर्टिकल 28 क्या कहता है? आर्टिकल 28 क्या कहता है कि सरकार फंड नहीं देगी किसी भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन को जहां पर रिलीजियस इंस्टीट्यूट पढ़ाया जा रहा है। तो यही वो आर्टिकल है जहां पर बैलेंस प्रोवाइड करना है, ठीक है। ये दो आर्टिकल है जिनको जो बैलेंस का एक आधार प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। These provisions balance minority rights with the secular nature of state run institutes, ठीक है। और जो madrasa education है उसमें जो बच्चे एनरोल रहते हैं आ, वो कहीं ना कहीं राइट टू एजुकेशन जो है, राइट टू एजुकेशन जो राइट है, राइट टू एजुकेशन जो एक्ट है, सॉरी राइट टू एजुकेशन जो एक्ट है उसके प्रिव्यू में नहीं आते। इस वजह से जो नेशनल कमीशन फॉर, जो मैंने आपको बताया national commission for protection of child rights, उन्होंने यही बोला है कि जो भी बच्चे madrasa में पढ़ रहे हैं वो राइट टू एजुकेशन के अंदर नहीं आ पा रहे हैं, जिससे उनको क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल पा रही है और सोसाइटी में कहीं ना कहीं आगे चल के एक बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन आ सकता है between students of normal school and students of these religious institutes. तो ये बैलेंस बहुत ज्यादा जरूरी है, ये बैलेंस करना बहुत ज्यादा जरूरी है और यही मुद्दा जो है आपका Supreme Court में पहुंचा हुआ है। तो ये था पूरा आपका कॉन्सेप्ट। अगर हम secularism की बात कर लें, हम रिलीजियस इंस्टीट्यूट की बात कर लें, बाकी आपकी राय क्या है, आपको क्या लगता है कि ये बैलेंस होना बिल्कुल ज़रूरी है, रिलीजियस इंस्टीट्यूट्स को, मदरसास को रिवैम्प करने की ज़रूरत है, या आपको लगता है कि जो चीज़ें हैं वैसी ही चीज़ें चलनी चाहिए? तो अपने थॉट्स कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके की जानकारी को बहुत ही आसान भाषा में समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो उन वीडियोस को शेयर करिए, इन पर लाइक्स करिए, इन, इन पर कमेंट्स करिए। और आपको कोई और टॉपिक चाहिए या जिसको आपको समझना है, किसी भी फील्ड से हो सकता है वो, मतलब एजुकेशन की फील्ड से रिलेटेड, उसे आप कमेंट्स में बता सकते हैं। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। वीडियोस अच्छी लगी है तो शेयर, लाइक और कमेंट्स बिल्कुल भी करना मत भूलिएगा। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।